दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें साथी बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें जिससे आने वाली वीडियो की इंफोर्मेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी वो भी मुफ्त में वेट लिफ्टिंग क्यों ज़रूरी है वेट लिफ्टिंग अच्छे स्वास्थ के लिए किये जाने वाले वियायाम का एक हिस्सा है कुछ लोग बाकी वियायाम करते हैं लेकिन वेट लिफ्टिंग से बचते हैं लोगों में ये गलत दारना होती है कि वेट लिफ्टिंग की साथ ही आपकी चरबी कम हो तो आपको वेट लिफ्टिंग करना ज़रूरी होता है तो चलिए जान लेते हैं कि वेट लिफ्टिंग करने से हमें क्या होता है पहला यह दोस्तों मांस पेशियों का विकास मजबूत मांस पेशियों से न सिर्फ सरीर बहतर होता है बलकि वजन भी fit गड़ता है. वेट ट्रेनिंग का एक सबसे बड़ा कारण यह होता है कि इससे मांस पीचियों की वरिद्धि वह विकास होता है. वेट-Lifting के बाद आपकी मांस पैशियां पहले से बढ़ जाती है. नस्ट मांस पेचियां सुधर जाती है और इसी वज़े से चयापचय शमता बहुत बढ़ जाती है वेट लिफ्टिंग का दूसरा फाइदा ये है कि इससे आपके शरीर की बनावट सुगडित होकर शरीर को आदर्श आकार देती है जिसे अंग्रेजी में फिगर कहा जाता है इससे आपके व्यक्तित्व में भी उभार आता है और आप पहले से बहतर दिखाई देते हैं शरीर की शक्ति वो मजबूती बढ़ती है वेट लिफ्टिंग के पहले 6-8 सफता के दोरान आपके शरीर में बल के लिए अपनी मांस पेशों का इस्तिमाल करने की शमता बेहतर हो जाती है जितने ज्यादा अवधी तक आप बाहर उठाएंगे उतनी ज्यादा शक्ति आपको हासिल होती है वेट लिफ्टिंग का एक बड़ा फाइदा ये है कि आप खुद को तनाव से मुक्त महसूस करते हैं अगर आप नियमित तोर पर इसे अपने वयाम में शामिल करते हैं तो आप मांसिक तनाव को कोजसो दूर कर सकते हैं फेट खत्म करना लाइट वेट लिफ्टिंग की तुलना में हेवी वेट लिफ्टिंग करने से अधिक फेट बर्ण किया जा सकता है जितना भारी वजन आप उठाते हैं उतने ही ज्यादा केलोरी आप कम करते हैं वहीं दूसरी तरफ लाइट वेट लिफ्टिंग से फरकाउट के सिर्फ एक गंटे बाद ही फेट बर्ण होने लगता है वेट लिफ्टिंग से आपकी मसल्स मजबूत होती है और आपकी काईरी करने की शमता में भी वृद्धी होती है चाहे आप लाइट वेट लिफ्टिंग करें या हेवी वेट लिफ्टिंग कुछ सावधानिया बरतनी ज़रूरी होती है खाली पेट वेट लिफ्टिंग एक्सेसाइज न करें नहीं खाने के तुरंत बाद करें एक्सेसाइज के तक्रीबन 40 मिनिट पहले खाना खाले अगर आपको फिर से भूक लगती है तो 10 मिनिट पहले हलका स्नेक ले सकते हैं इसके अलावा तुरंत वेट लिफ्टिंग एक्सेसाइज शुरू न कर दें इससे पहले वार्म अप करना ज़रूरी होता है इससे आपके खून और आपकी मसल्स में अधिक ऑक्सिजन का संचार होने लगेगा इन सबी बातों का ध्यान रखकर आप वेट लिफ्टिंग कर सकते हैं जानकरी पसंद आई हो तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें दन्यवाद